सब्सक्राइब कीजिए मेरे Hindi Technical Hub को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मैं जो भी नई वीडियो डालूं वो सबसे पहले पहुंचे आपके पास।
हेलो दोस्तों, आज आपको बता रहा हूँ Left Hand Tapping अपन कैसे करते हैं VMC के ऊपर या सीएनसी के अंदर, दोनों का फॉर्मेट सेम है दोस्तों। तो Left Hand Tapping करने का मैं आपको सारा प्रोसेस बताऊंगा और इसकी साइकिल भी बताऊंगा। आप ध्यान से देखना दोस्तों, ध्यान से वीडियो को देखना। और इस तरह की वीडियो दोस्तों बहुत कम मिलती है। जो नॉलेजेबल वीडियो है दोस्तों वो अपने Hindi Technical Hub पे मिलती है काफ़ी। और मैं आपको छोटी छोटी सारी साइकिलें सारी चीज़ें बताते रहता हूँ, तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर ले दोस्तों और अपने दोस्तों को भी बोले। तो दोस्तों आज मैं आपको Left Hand Tapping के बारे में बता रहा हूँ। Left Hand Tapping होती क्या है? एक तो राइट हैंड tapping होती है जो सभी जानते हैं, जिसमें VMC पे अपना एम जीरो थ्री में चलता है स्पेंडल। उसी तरह से टर्निंग में भी एम जीरो फोर में चलता है tapping. लेकिन VMC की स्पेशली बात करूंगा तो VMC पे अपना एम जीरो फोर में Left Hand Tapping होती है। एम जीरो फोर में टैप भी उसी प्रकार का आता है। और कई जगह कुछ फिटमेंट ऐसे होते हैं जहाँ Left Hand Tapping की अपन को जरूरत पड़ती है। जैसे कि कुछ टूल होल्डर्स आते हैं जिनके अंदर लेफ्ट और राइट दोनों तरह की चूड़ी होती है, तो लेफ्ट हैंड भी चूड़ी कटती है, उसके लिए ही मैं आपको ये साइकिल बता रहा हूँ। और साइकिल है G seventy four, G seventy four cycle है लेफ्ट हैंड की और जी एट्टी फोर है अपनी राइट हैंड चूड़ी की। तो नॉर्मली नाइन्टी परसेंट केसों में तो अपनी जी एट्टी फोर ही काम में आता है राइट हैंड tapping के लिए, लेफ्ट हैंड की है ये, तो लेफ्ट हैंड में अपनी जी सेवेंटी फोर साइकिल काम आएगी। तो <clears throat> इसमें लिखा है सारी चीज़ें इंग्लिश में लिखी हुई है, तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ कि इस साइकिल में जो लिख रखा है, this cycle perform left hand tapping. In the left hand tapping cycle when the bottom of the hole has been reached the spindle rotate clockwise. जब आपका क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज चलता है, टैप चलेगा इसमें, तो जब भी अपने बॉटम पे जेड की जो वैल्यू है माइनस में, उस बॉटम पे जाने के बाद टैप अपना क्लॉकवाइज चलेगा, तो इसको बोलते हैं अपना left hand tapping cycle. Format मैं आपको दिखा रहा हूँ जी सेवेंटी फोर, एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू, जो भी आपने रेफरेंस यूसीएस जहाँ ले रखा है, अपना वर्क ऑफसेट ले रखा है, उसमें जी सेवेंटी फोर एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू और जेड अपना कितना जाएगा उसकी वैल्यू और आर।
पी डुअल टाइम है अगर आप देते हो तो, और के रिपीट नंबर ऑफ रिपीट है, ये भी ऑप्शनल है, अगर आप देते हो तो दे सकते हैं। और एक्स वाई की वैल्यू तो आपको देनी पड़ेगी और आर और जेड की वैल्यू भी देनी पड़ेगी। होल पोजीशन डाटा दे रखा है एक्स और वाई की, जेड की distance from the R point to the bottom side, और आर है distance from the initial level to point R level. Dwell time दे रखा है पी की फॉर्म में, तो पी की फॉर्म में पी एक हज़ार है, जो एक हज़ार सौ इस तरह से देते हैं अपन, वो पी की वैल्यू है। Feed rate, cutting feed rate है। फीड रेट दोस्तों कैसे निकालेंगे वो आपको मैंने पहले भी बता रखा है। आरपीएम जितनी दोगे उस आरपीएम को टेप की पिच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो अपनी फीड रेट आएगी। तो यहाँ दो स्केच बने हुए दोस्तों, स्पिंडल क्लॉकवाइज है, कब जब अपना बॉटम पे चले जाएगा रिटर्न होगा तब क्लॉकवाइज चलेगा, और ऊपर से चलेगा तो एंटी क्लॉकवाइज काउंटर क्लॉकवाइज चलेगा, और वापिस जब जाते वक्त एम जीरो थ्री में चलेगा। तो इस तरह से लेफ्ट हैंड चूड़ी कटती है। टर्निंग पे भी ऐसा ही होता है और VMC पे भी, दोनों में फॉर्मेट सेम है। तो आप tapping दोनों केस में चला सकते हैं, VMC या टर्निंग में। अब तो फानुक वालों ने सेम साइकिल कर दिया है टर्निंग और VMC में, दोनों पे फानुक वालों ने। तो आप दोनों में सेम tapping यूज कर सकते हैं, सेम फॉर्मेट यूज कर सकते हैं, कहीं कोई अलग से नहीं है। अब इसमें कुछ कंडीशन है दोस्तों, कंडीशन भी बता देता हूँ और इसमें क्या-क्या सावधानी रखनी है वो भी मैं आपको सारी चीज़ें बता देता हूँ। इसमें ऑपरेशन में एक्सप्लेन कर रखा है कि tapping is perform by turning the spindle counter clockwise. तो काउंटर क्लॉकवाइज टर्निंग में चलेगा when the bottom hole has been reached. तो जैसे VMC पे उसी डायरेक्शन में ये भी चलेगा, एम जीरो थ्री हो जाएगा उसमें जब नीचे जाएगा, और स्टार्टिंग में एम जीरो फोर देना है, M sorry M zero four अपन को स्टार्टिंग में देना है, और एम थ्री अपना आप उसमें आ जाएगा रिवर्स डायरेक्शन में जब अपना टेप होल डेप्थ पूरी हो जाएगी। उस टाइम में ऑटो मशीन ले लेगी जी सेवेंटी फोर साइकिल के साथ। और जी एट्टी फोर चलाते हैं तो उसमें राइट हैंड चूड़ी कटती है। और इसमें सावधानी भी दे रखी है, क्वेश्चन दे रखा है, feed rate override और ignore during the left hand tapping.
फीड रेट कंट्रोल नहीं होगी, क्योंकि ये शुरू से चल के जब तक पूरा टेप नहीं जा जाता बाहर तब तक उसी फीड रेट पे अपना चलता रहेगा। लेकिन एक पैरामीटर है, उस पैरामीटर से आप फीड रेट को भी कंट्रोल कर सकते हैं। वो पैरामीटर के बारे में आपको बता दूंगा। लेकिन सीमेंस की मशीनों में आज तक भी आपका फीड रेट कंट्रोल नहीं आ रहा, उसमें सीधा ही चलता है। एक बार स्टार्ट हो जाता है तो वो पूरा का पूरा टेप वापस आएगा, तब तक वो फीड रेट और आरपीएम चलती रहती है। लेकिन फानुक के केस में आप कंट्रोल भी कर सकते हो। स्पिंडल रोटेशन मैंने आपको बता दिया दोस्तों, before specifying G seventy four use an auxiliary function M code to rotate the spindle clockwise. तो आपको clockwise direction, anti clockwise direction का एम कोड तो आपको डालना ही पड़ेगा, और एम ट्वेंटी नाइन भी लगाना है रिजिड tapping के लिए, आपको वो भी यूज करना पड़ेगा। तो दोनों ही चीज़ है, सावधानी विशेष रखना है कि जी सेवेंटी फोर जब आप लेफ्ट हैंड चूड़ी काट रहे हो तो डायरेक्शन का विशेष ध्यान रखना स्पिंडल का। एम जीरो फोर में चलेगा आपका spindle. If drilling is continuously perform with a small value specify for the distance between the hole position R point level or between the initial level R level, the normal spindle speed may not be reached at the start hole cutting operation. और ड्रिलिंग का आपका जो भी ऑपरेशन हो रहा है वो ड्रिलिंग की ऑपरेशन ड्रिल डेप्थ आपकी ज़्यादा होनी चाहिए tapping डेप्थ से, कम से कम तीन से चार एम एम का फ़र्क होना चाहिए, अदरवाइज आपका टेप टूट जाएगा। वो भी एक विशेष ध्यान रखना, कई बार लड़के गलती कर देते हैं, मेरे यहाँ पे भी गलती कर लेते हैं और ड्रिल टेप चेक नहीं करते और टेप चला देते हैं, जिसके कारण टेप टूट जाता है। अब क्यू की वैल्यू आप कमांड दे सकते हो क्यू पैक के लिए। पैक tapping जहाँ स्टील वगैरह करते हैं, स्टील में या एल्यूमिनियम में अपन tapping करते हैं तो वहाँ क्यू का वैल्यू दे देते हैं पैक के लिए। जैसे पैक ड्रिलिंग चलती है वैसे पैक tapping भी आपकी परफॉर्म होने लग जाएगी। तो इसमें एक्सिलरी फंक्शन है, उसके लिए पैरामीटर ऑन करने पड़ते हैं। बावन सौ का पैरामीटर है, बावन सौ में तीन चार पैरामीटर जिनको एक्टिव करना पड़ता है, वहाँ पे आपका क्यू का वैल्यू एक्टिव हो जाएगा और आप पैक tapping भी कर सकते हैं, जिसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखा है पैक tapping के ऊपर, वो भी आप वहाँ से देख सकते हैं अच्छी तरह से। तो दोस्तों मैं आपको बताया इसमें और भी चीज़ें हैं, डुअल टाइम है, डुअल टाइम भी आप स्पेसिफाई कर देते हो और एग्जाम्पल मैंने यहाँ दिखा रखा है, देखो एम फोर डायरेक्शन है, एस हंड्रेड है, एग्जाम्पल इसके लिए बहुत अच्छा दे रखा है इन्होंने, यहाँ आप देख सकते हैं एग्जाम्पल।
M hundred sorry M four S hundred G ninety G ninety nine G seventy four X तीन सौ वाई माइनस दो सौ पचास जेड माइनस एक सौ पचास आर माइनस एक सौ बीस आर की वैल्यू माइनस में ले रख के अंदर जाके tapping हो रही है। तीस एम एम डेप्थ और फीड रेट है इसकी वन ट्वेंटी। तो वन ट्वेंटी का मतलब होगा वन पॉइंट टू की पीछे, तभी वन ट्वेंटी ले रखा है। फिर आगे चार कोऑर्डिनेट, पाँच कोऑर्डिनेट और दे दी जिसके ऊपर अपनी ये tapping रिपीट होती जाएगी। रिपीट होने के बाद लास्ट में अपन को कैंसिल करना है जी एट्टी से G twenty eight, G ninety one, X zero, Y zero, Z zero. यहाँ अपनी होम पोजीशन पे चली जाएगी और ये हर होल की पोजीशन पे tapping हो रही है। तो आपका tapping रिटर्न होगा, बार बार आपको करने की जरूरत नहीं है, एक बार साइकिल दे देंगे उसके बाद अपनी tapping होती रहेगी। तो दोस्तों ये जी सेवेंटी फोर साइकिल है, लड़के बहुत कम जानते हैं कि Left Hand Tapping कैसे करते हैं। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो को लाइक करें, चैनल पे जो भाई नए हैं सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको भी इसके बारे में पता लग सके। तो लेफ्ट हैंड है, जी सेवेंटी फोर साइकिल है, बहुत अच्छी साइकिल है दोस्तों। सीमेंस फानुक के अंदर, ये फानुक के अंदर, ये सीमेंस के अंदर नहीं है, इसका भी विशेष ध्यान रखना है।